हेलो फ्रेंड वेलकम टो माई यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सेस ग्रूप तो फ्रेंड आज हम डिसकस करेंगे क्लास 12 में चैप्टर 11 3D की मिसलीनिस एक्सेसाइज कोशन नमबर 15 तो कोशन नमबर 15 में क्या बोला गया है? बोला है find the equation of a plane एक plane की equation बताओ जो की pass होता है line of intersection of a plane ठीक है? यह दो plane की equation दे रखी है कि इन दोनो plane के intersection से कोई तीसरा plane है जो की pass होता है ठीक है? और वो plane parallel है x-axis के तो उसकी equation बताओ ठीक है friend? अगर दो plane एक दूसरे से intersect करते हैं और वहां से अगर कोई तीसरा plane पास होता है तो उसकी equation होती है कि पहले vector प्लस में lambda दूसरा vector उन दोनों को इस formation में रख देंगे तो मेरा required plane की equation आ जाएगी ठीक है friend lambda कोई मेरा multiple होगा ठीक है तो ये मेरे को दिरखी vector equation मैं इनको convert कर लूँगा Cartesian equation में मानलों ये मेरा plane first है plane first की equation के दे रखिए r vector i plus j plus k equal to 1 ठीक है तो मेरे को इसको convert करना पड़ेगा Cartesian equation में तो मैं replace कर दूँगा r vector को क्या लिख दूँगा x i plus y j plus z k ठीक है मैं replace कर देता हूँ x i plus y j y plus z k sorry और यहां पर क्या दे रखा i plus j plus k equal to क्या चल रहा है 1 चल रहा है मेरा तो i वाल इटम i से multiply होगी यानि x हो जाएगा j वाल इटम j से होगी यानि कि y हो जाएगा k वाल इटम के से हो जाएगा equal to हो जाएगा 1 ठीक है तो यह मेरा equation होगी तो अब मेरा मैं compare करूँगा इसके साथ में a1 x b1 y c1 z equal to d1 तो मेरा direction ratio a1 कितना जाएगा कुछ भी इन्य तो 1 मालेंगे b1 b1 कितना जाएगा 1 और c1 c1 कितना जाएगा मेरा 1 और d1 d1 कितना जाएगा 1 आ जाएगा ठीक है यह मेरी पहली equation होगी जिसको मैंने Cartesian equation में convert कर लिया अब दूसरा plane जो दे रखा है क्या दे रखा r vector dot 2i plus 3j minus k plus 4 equal to 0 plus का 4 उधर जायागा dot 2i plus 3j minus k किसको जाएगा minus का बट यह टम किसकी रहने जीए plus की रहने ज़रूद है इसलिए minus को मैं इदर लिया r vector dot 2i plus 3j minus में k यह positive का होगी आप minus को अंदर multiply कर दो तो यह जाएगा r vector minus में 2i minus में 3j plus में k equal to 4 अब r vector को replace कर दो x i y j z k के साथ में तो r के चिका मैं इसको लिख दूँगा x i y j z k और यह term as it is जाएगी minus में 2i minus 3j plus k is equal to 4 x वालेट i वालेट हम i वालेट साथ multiply होगी यह यह minus का 2x j वालेट हम j वालेट साथ minus का 3y और यह जाएगा z equal to 4 तो यह मेरे जाएगी second equation a2x b2y c2z और d2 यहनिके मेरा a2 कितना जाएगा minus का 2 b2 हो जाएगा minus का 3 और c2 हो जाएगा 1 और d2 हो जाएगा मेरा 4 ठीक है पहला plane आगया दूसरा plane आगया दोनों plane की equation आगी मैंने इनको cartesian equation में convert कर लिया cartesian equation में convert करने के बाद में इन दोनों को put कर देंगे इस वाली equation में तो मैं उठा के put कर देता हूँ ठीक है तो पहला plane की equation है वो मेरी यह दे रखी है प्लस का बने दे रखी है माइनस का तो मैं रख देता हूँ x प्लस y प्लस z प्लस का बने दे रखी है माइनस का पहला plane प्लस में lambda दूसरा plane दूसरा plane मेरे को यह equation दे रखी है मैंने जो निकाली है माइनस में 2x माइनस में 3Y प्लस Z प्लस का 4 एद रइसका आजाएगा माइनस का इक्वल टू 0 ठेक है फ्रेंट यह आ गया आने के बाद इसको थोड़ा सा सॉल्फ किया जाएगा X प्लस Y प्लस Z माइनस का 1 प्लस माइनस माइनस Lambda को अंदर मल्टिप्ला कर देता हूँ 2 Lambda X अंदर मल्टिप्ला कर दिया 3 Lambda Y प्लस Lambda Z माइनस में 4 Lambda एक्वल टू 0 ठेक है X वाले टम को हम एक साथ में रख लेंगे और Y वाले टम को एक साथ में और Z वाले टम को एक साथ में रख लेंगे ठेक है तो x minus 2 lambda x y minus में 3 lambda y z plus lambda z और constant value minus 1 है और minus का 4 lambda equal to 0 दोनों में से x common ले लिया 1 minus में 2 lambda x दोनों में से y common ले लिया 1 minus में 3 lambda y दोनों में से z common ले लिया 1 plus में lambda z दोनों में से कुछ भी common है ले minus 1 minus का 4 lambda equal to 0 इसको number क्या माल लिया 1 माल लिया यहीं मेरे required plane की equation आगई क्या आगी required plane की equation 1 minus में 2 lambda x plus 1 minus में 3 lambda y plus 1 plus में lambda z plus minus में 1 minus का 4 lambda equal to 0 ठीक है जो required plane है यह मेरा parallel है कि इसके x-axis के है जिसका diagram मैं आपको बना के दिखाता हूँ तो friend question में क्या बोला गया है कि जो मेरा required plane है मालों यह plane है required plane यह plane parallel है कि इसके x-axis के तो यह plane मैंने parallel बना लिया कि इसके x-axis के तो इस plane का जो normal होगा यह वाला जो normal है वो x-axis पे क्या बनाता है perpendicular बनाता है जो यह वाला normal x-axis पे क्या बनाता है perpendicular बनाता है ठीक है friend तो मैं इस चीज़ को लिख देता हूँ मैं इस plane की equation तो निकाल चुका हूँ ठीक है तो इसका जो direction ratio होगी वो क्या direction ratio कहां पे होते है इसके normal में तो normal perpendicular होगा x-axis पे तो इस statement को मैं यहाँ पे लेख देता हूँ नॉर्मल वेक्टर and to the plane to the plane is perpendicular to x-axis ठीक है जो इसका normal होगा इस पे रिखा यह x-axis पे क्या होगा perpendicular होगा ठीक है तो जो मेरे x-axis है इसका मुझे क्या निकालना पड़ेगा नॉर्मल निकालना पड़ेगा ठीक है इस x-axis का तो निकालने के लिए देखो जो मेरे यह वाला plane है इस plane का normal क्या होगा require plane है इसका normal निकालने के लिए मैं आपको पहले पीछे वाल equation को note कर देता हूँ तक इसके normal मैं तुमें दिखा सकूँ आपको ठीक है friend तो friend require plane मेरे equation यह थी जो मैंने इसको number one माना था पीछे load किया था ठीक है अब इस plane में से इसका normal क्या होगा basically इस vector form होते है न r vector dot n vector is equal to d होता है तो इसमें हमें clearly पता ले जाता है यह n जो होता है मेरे equation तो normal होता है ठीक है बट यहाँ पर normal क्यों होगा यहाँ पर normal vector होगा जो x y और z ed के साथ में जो दे रखा है तो मेरे इसका normal क्या होगा one minus में two lambda i ठीक है plus one minus में three lambda j plus one plus lambda k यह मेरे equation आगे normal vector आगया ठीक है इस plane का तो यह plane x axis पे क्या है perpendicular है तो मैं ox का भी क्या लिका लेता हूँ ox का normal कितना हो जाएगा अब इस plane का जो normal होगा definitely y और z तो क्या रहेगा जीरो रहेगा तो इसको मैं क्या लिख लूँगा ox vector one i plus zero j plus zero k ठीक है friend x axis का तो होगा but y और z की term क्या रहेगी zero रहेगी ठीक है friend तो इसके भी normal इसका normal इस पे क्या होगा perpendicular होगा अब perpendicular है तो मेरा conclusion क्या लिकल की आता है कि if two lines are perpendicular then direction ratio multiply equal to zero ठीक है तो मैं क्या लिखता हूँ if two line are perpendicular तो उनकी direction ratio क्या होगते है a1 a2 plus b1 b2 c1 c2 equal कि इसके होगा zero के होगा ठीक है friend तो इसके direction ratio क्या लिकल गया आते है इस वाले normal के direction ratio आएंगी मेरे 1 minus में 2 lambda b1 होगा 1 minus में 3 lambda और c1 होगा 1 plus में lambda और इसके direction ratio a2 होगा 1 b2 होगा 0 और c2 होगा 0 दोनों के direction ratio का multiply कि इसके उकल आना चाहिए 0 के तो यह रखमें 1 minus में 2 lambda multiply में 1 1 minus में 3 lambda multiply में 0 and 1 plus में lambda multiply में 0 equal कि इसके होगा 0 के यह term और यह term यह तो होगी 0 multiply होगा बच्ची कितनी 1 minus में 2 lambda equal होगा 0 के minus का 2 lambda दे रिक्सको हो जाएगा plus का 2 lambda multiply में इसमा जागा डिवाड में यह lambda की value आगी कितनी है 1 by 2 यह मेरी आगी lambda की value इसको ठाग में put कर दूँगा put in equation first जो मेरी first equation थी ना उसमें put कर दूँगा तो first equation को में आगी note कर देता हूँ तो पहली question मेरी क्या थी 1 minus में 2 lambda x plus 1 minus में 3 lambda y plus 1 plus lambda z plus minus में 1 4 lambda equal to 0 जहाँ पर lambda है वहाँ पर मैं कहा लगा दूँगा 1 by 2 lambda की जगा 1 by 2 x lambda की जगा 1 by 2 y 1 lambda की जगा 1 by 2 z minus 1 lambda की जगा 1 by 2 equal to 0 2 से 2 cancel हो गया कितना है 1 minus में 1 x यहाँ 1 minus में 3 by 2 y यहाँ पर देखो इसके अन्चे question डिर्क लिप्लिप्ला कर देखे 2 1s 2 plus में 1 z 2 1s 2 2 2s 4 minus का 1 minus का 2 equal to 0 यहाँ होगे 0x कुछ भी नहीं multiply करते 2 1s 2 3 y यह होगे 3 by 2 z यहाँ minus का 3 equal to 0 0x यह होगे minus का 1 upon 2 y 3 z by 2 minus का 3 equal to 0 दोनों का LC में ले लिया तो यह तो खता में 0x है बचा कितना minus का y यहाँ पर कितना बच गया 3z इसके निचे कुछे नहीं है 2 को सीधर multiply गए 3 2s आ 6 equal to 0 minus का y plus 3z minus का 6 multiply divide में multiply में चला जागा minus का y 3z minus का 6 equal to 0 minus का y 3z minus का 6 plus का तो यह मेरी required plane की क्या आगी equation आगी ठीक है फ्रेंट यह मेरी आगी required plane की equation equation of a plane तो फ्रेंट वीडियो पसंद आई है तो like का बटन दबाए और नए आए उस चैनल को subscribe करें ठीक है फ्रेंट okay bye bye thank you